नमस्कार दोस्तों, आर एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग कुछ प्रमुख समाज के बारे में जानेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ है और इसके संस्थापक कौन है। तो चलिए आइए देखते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 ईस्वी में हुई और इसका मुख्यालय कलकत्ता में है और इसके संस्थापक है राजा राम मोहन राय। अगला है प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय है बम्बई और इसके संस्थापक हैं आत्माराम पांडुरंग। अगला है आर्य समाज। आर्य समाज आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय बम्बई में है और इसके संस्थापक है दयानंद सरस्वती जी। सनातन धर्म सनातन धर्म इसकी स्थापना अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय वाराणसी में है और इसके संस्थापक है पंडित दीनदयाल। अगला है रामकृष्ण मिशन। रामकृष्ण मिशन इसकी स्थापना अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय बेलूर में स्थित है और इसके संस्थापक है स्वामी विवेकानंद जी। अगला है नागरी प्रचारणी सभा। नागरी प्रचारणी सभा इसकी स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय काशी वाराणसी में है और इसमें तीन संस्थापक हैं। पहले हैं श्याम सुंदर दास, दूसरा है रामनारायण मिश्र और अगला है शिव शिव कुमार सिंह। अगला है हिंदी साहित्य सम्मेलन। हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना 1910 ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय प्रयागराज इलाहाबाद में स्थित है और इसके संस्थापक है मदन मोहन मालवीय जी। अगला है राष्ट्रभाषा प्रचार समिति। राष्ट्रभाषा प्रचार समिति की स्थापना 1936 ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय वर्धा। वर्धा कहाँ है? वर्धा महाराष्ट्र में स्थित है। अगला है अखिल भारतीय हिंदी संस्थान। अखिल भारतीय हिंदी संस्थान इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुई और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला है नागरी लिपि परिषद। नागरी लिपि परिषद की स्थापना 1975 ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को संवैधानिक रूप से राजभाषा घोषित किया गया और ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, हिंदी को चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को संवैधानिक रूप से राजभाषा घोषित किया गया।